Hello friends, the best academy YouTube channel में आपका दिल खोलकर स्वागत है। आज का क्लास SSC GD या यूपी पुलिस एग्जाम दो हज़ार चौबीस के महत्वपूर्ण gkgs का क्लास को लेकर आए हैं, जो आप लोग के बीच में दोस्तों ज्यादा फायदेमंद होगा। वैसे प्रश्नों को यहाँ पर चुना गया दोस्तों जो कि ठीक एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन देर न करते हुए चला जाए आज के पहले प्रश्न पर। और आज का पहला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर दिया है, अंडमान और निकोबार की सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? Option A Saddle Peak, option B Mount Thudlar, option C Mount Diawale, option D Mount Koel. तो यहाँ पे दोस्तों पूछा गया है कि जो अंडमान निकोबार में सबसे ऊंची चोटी है उसका क्या नाम है। तो अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी माउंट सैडल पीक है दोस्तों, सैडल पीक है। और अंडमान निकोबार जनसंख्या के दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। जनसंख्या के दृष्टि से जनसंख्या के दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश, सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश यानी कि यूटी आपका अंडमान निकोबार है। अंडमान निकोबार को दस डिग्री चैनल अलग करता है। अंडमान निकोबार को दस डिग्री जो चैनल है यही दोस्तों अलग करता है। और अंडमान निकोबार में साउथ बटन एक नेशनल पार्क है जो ये भारत का सबसे छोटा नेशनल पार्क है। भारत का सबसे छोटा नेशनल पार्क आपका अंडमान निकोबार में है। दो जनजाति अंडमान निकोबार की बहुत ज्यादा फेमस है मित्रों, यारवा और सैमसेन जनजाति अंडमान निकोबार की है। यारवा और सैम्पसेन दो जनजातियां हैं, यारवा सैम्पसेन जनजाति, सैम्पसेन जनजाति अंडमान निकोबार की ये दोनों जनजाति हैं और ये फेमस जनजातियां हैं। और अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी का नाम सैडल पीक है, जो कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट देखिएगा, अगला दे रखा है, वेम्बनाड झील किस राज्य में स्थित है? तो भारत में सबसे लंबी झील वेम्बनाड झील है और यह केरल राज्य में स्थित है। और दोस्तों इसी में नौकायान प्रतियोगिता भी कराया जाता है और जो विजेता होता है उसे नेहरू ट्रॉफी दी जाती है। तो वेम्बनाड झील आपका भारत की सबसे भारत की सबसे लंबी झील है और नौकायान झील भी पूछा जाएगा वेम्बनाड झील। नक्की झील किस राज्य में है? नक्की झील आपके माउंट आबू राजस्थान में है। माउंट आबू राजस्थान में है। एक प्रश्न नौकुचिया झील आएगा तो नौकुचिया झील रहता तो उत्तराखंड, यहाँ पे नक्की झील है दोस्तों। पुनासा जलप्रपात कहाँ स्थित है? पुनासा जलप्रपात जो है चंबल नदी राजस्थान में स्थित है। चंबल नदी पर पुनासा जलप्रपात है और ये पड़ता है दोस्तों राजस्थान। नवीन जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो नई जलोढ़ मिट्टी को बागर के नाम से जाना जाता है और पुरानी रहता है दोस्तों नवीन पुरानी जलोढ़ मिट्टी तो उसको खादर के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे नवीन जलोढ़ बोला गया है तो इसका आंसर हो जाएगा आपका खादर, और पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बागर के नाम से जानते हैं। मिट्टी की अम्लीयता को कम करने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? मिट्टी की अम्लीयता को दूर करने के लिए उसमें चूना मिलाया जाता है और उसमें बिना बुझा हुआ चूना मिलाया जाता है दोस्तों। इसका आंसर हो जाएगा चूना, सी ए एस, कैल्शियम ऑक्साइड। भारत का सबसे लंबा नदी सेतु कौन सा है? तो भारत का सबसे लंबा नदी सेतु भूपेन हजारिका है, लोहित नदी पर स्थित है, असम और अरुणाचल प्रदेश को जोड़ता है दोस्तों। भूपेन हजारिका लोहित नदी पर है और यह जोड़ता है असम और अरुणाचल प्रदेश को।
नेक्स्ट देखिएगा, न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने किया था, जेम्स चैडविक। और एकमात्र हाइड्रोजन एक ऐसा तत्व है जिसमें न्यूट्रॉन शून्य होता है। रक्त का पी एच मान क्या है? तो रक्त का जो पी एच मान है दोस्तों सात दशमलव चार है, इसलिए थोड़ा क्षारीय है रक्त, थोड़ा क्षारीय है। पी एच स्केल की खोज किसने की थी? तो पी एच स्केल की खोज सारेंस ने किया था, सारेंस ने किया था पी एच स्केल की खोज। रक्त समूह की खोज किसने किया? दो प्रश्न यहां से पूछे जाएंगे, रक्त परिसंचरण, रक्त समूह। तो ये रक्त समूह है इसका दोस्तों कार्ल लैंडस्टीनर, कार्ल लैंडस्टीनर ने रक्त समूह की खोज की थी। यदि रक्त परिसंचरण हो जाता कि रक्त परिसंचरण की खोज किसने की, तो उसका आंसर हो जाता विलियम हार्वे। विलियम हार्वे ने रक्त परिसंचरण की खोज किया था। परमाणु के नाभिक का व्यास कितना होता है? तो परमाणु के नाभिक का जो व्यास होता है दोस्तों, पहले तो परमाणु का नाभिक का जो आकार होता है यानी कि त्रिज्या होती है वो दस के घाते माइनस पंद्रह मीटर होता है, लेकिन व्यास बोला गया है तो आप दो से डिवाइड कर दीजिएगा। विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? हेनरी ड्यूनाट के जन्म दिवस पर प्रतिवर्ष आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। और आठ मई को तीन दिवस मनाए जाते हैं दोस्तों। पहला विश्व रेड क्रॉस दिवस, विश्व थैलेसेमिया दिवस, विश्व पक्षी दिवस भी कहा जाएगा, तो आठ मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिएगा प्रश्न संख्या दो, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। काला पानी की सजा कहाँ दी जाती है? ऑप्शन ए बेओर जेल में, ऑप्शन बी यरवदा जेल में, ऑप्शन सी तिहाड़ जेल में, ऑप्शन डी सेलुलर जेल में। तो भाई साहब काला पानी की जो सजा दी जाती है दोस्तों वो आपकी दी जाती है अंडमान निकोबार।
काला पानी की सजा जो दी जाती है वो दी जाती है आपको अंडमान निकोबार, और यहाँ पे जेल का नाम है सेलुलर जेल। सेलुलर जेल में दिया जाता है काला पानी की सजा। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखिएगा, दिया है स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किन शहर को जोड़ता है? तो स्वर्णिम चतुर्भुज का मतलब चार शहरों को जोड़ता है, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और नई दिल्ली। इन चार शहरों को स्वर्णिम चतुर्भुज जोड़ता है। आपका हो जाएगा दोस्तों मुंबई, चेन्नई, दिल्ली और हो जाएगा दोस्तों कोलकाता। इन चार शहरों को स्वर्णिम चतुर्भुज योजना जोड़ती है। भारत में कुल कितने मुख्य बंदरगाह हैं? तो भारत में जो बड़े बंदरगाहों की संख्या तेरह है और छोटे बंदरगाहों की संख्या दो सौ पचास प्लस से ज्यादा है। बड़े बंदरगाह जो दोस्तों केंद्र सरकार के अधीन आता है और छोटे बंदरगाह आपके राज्य सरकार के अधीन आता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों तेरह। मरमुगांव बंदरगाह कहाँ बना है? तो ये गोवा में है। पर्यटन के लिए बहुत ज्यादा फेमस आपका बंदरगाह है गोवा में दोस्तों। और ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तो पर्यटन के लिए, पर्यटन के लिए बहुत ज्यादा फेमस बंदरगाह है। सुंदरबन टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तो सुंदरबन आपका आया तो सुंदरबन पश्चिम बंगाल में, तो हो जाएगा इसका आंसर पश्चिम बंगाल में सुंदरबन टाइगर रिजर्व स्थित है। टाइगर प्रोजेक्ट की शुरुआत कब हुई थी? तो टाइगर प्रोजेक्ट की शुरुआत उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में हुई थी। भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा tiger reserve Satpura tiger reserve है। सतपुड़ा जो टाइगर रिजर्व है दोस्तों वो आपका भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट देखिएगा, अगला प्रश्न दे रखा है, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? तो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर आपका केरल में है। जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जेट इंजन रेखी संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है।
के सिद्धांत पर जेट इंजन कार्य करता है। फैदोमीटर से क्या मापा जाता है? तो समुद्र की गहराई जो होती है फैदोमीटर से मापी जाती है। समुद्र की गहराई फैदोमीटर से मापी जाती है। गन मेटल किसका मिश्र धातु है? तो दोस्तों गन मेटल आपका कॉपर, जिंक और टीन, इन तीन धातुओं का मिश्रण गन मेटल कहलाता है। यदि पीतल पूछे कि किसका मिश्रण है पीतल, तो इसका ट्रिक हो जाएगा दोस्तों पिताजी, पिताजी इसका ट्रिक होगा। तो यहां पे हो जाएगा आपका पी से पीतल, ता से तांबा, जी से जिंक, यानी कि तांबा और जिंक का मिश्रण पीतल है। और एक प्रश्न और पूछा जाता, कांसा किसका मिश्रण है, कांसा किसका मिश्रण है, तो इसका आपका ट्रिक हो जाता सी बी टी, जो हम लोग पेपर देते हैं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसी का ट्रिक हो जाएगा। और बी से हो जाएगा दोस्तों ब्रांज। अब ब्रांज माने आप जानते हैं कांसा, और इसके सी का मतलब हो जाएगा कॉपर और टी से हो जाएगा टीन, कॉपर और टीन का मिश्रण कांसा है। नेक्स्ट देखिएगा, दिया है अगला कि भारी जल, भारी जल का अणु भार कितना होता है? तो भारी जल का अणु भार बीस होता है दोस्तों। नीला थोथा का रासायनिक सूत्र क्या है? नीला थोथा या तुतिया के नाम से जाना जाता है और इसका रासायनिक सूत्र सी यू एस ओ फोर, यदि यह दिया तो ठीक है, नहीं दिया तो फाइव एच टू आपका रासायनिक सूत्र हो जाएगा। और इसका नीला थोथा का दूसरा नाम तुतिया है, तुतिया। नेक्स्ट देखिएगा, दिया मैकाल पर्वत कहाँ है? Option A Madhya Pradesh, option B Bihar, option C Maharashtra, option D Uttarakhand. तो भाई साहब मैकाल पर्वत आपके छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के सीमा पर है और इस ऑप्शन में छत्तीसगढ़ नहीं दिख रहा, तो आप मारिएगा मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश का पूछा जाएगा मुख्यमंत्री कौन है, तो यहां का सी एम आपको याद रखना है मोहन यादव। वर्तमान में मोहन यादव जी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। बिहार के जो सी एम हैं आपके नीतीश कुमार, नीतीश कुमार जी बिहार के सी एम हैं दोस्तों। महाराष्ट्र के जो सी एम हैं एकनाथ शिंदे, एक नाथ शिंदे जी महाराष्ट्र के सी एम हैं। उत्तराखंड के जो सी एम हैं पुष्कर सिंह धामी, पुष्कर सिंह धामी। और मैकाल पर्वत पूछा जाएगा तो ऑप्शन में मध्य प्रदेश है तो ठीक है, यदि नहीं रहेगा तो आपको छत्तीसगढ़ मारना होगा दोस्तों। नेक्स्ट देखिएगा, पहली विद्युत ट्रेन का क्या नाम था? भारत में यदि पहली ट्रेन पूछा जाता कब चलती चली है तो आपका सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। पहली विद्युत रेल कब चली है तो उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी। लेकिन पहली विद्युत ट्रेन का क्या नाम है तो इसका नाम हो जाएगा दोस्तों डेक्कन क्वीन हो जाएगा। डेक्कन क्वीन जो है भारत में पहली विद्युत ट्रेन है। पूर्वी तटीय रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? पूर्वी तटीय, यहाँ पे तटीय शब्द आया है तो एक बात याद रखिएगा, भारत की सबसे बड़ी तटीय झील उड़ीसा है, तो कंफर्म है कि जब तटीय लग गया तो ये उड़ीसा में होगा और ये हो जाएगा आपका आंसर भुवनेश्वर। इस तरह का दोस्तों याद रखना है। और ये पूर्व में है भी। पूर्वी मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? पूर्वी मध्य रेलवे का मुख्यालय हाजीपुर है। हाजीपुर पूर्वी मध्य रेलवे का मुख्यालय है। सिंधु नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो सिंधु नदी का जो उद्गम स्थल है दोस्तों आपका तिब्बत के मानसरोवर झील में है। तिब्बत के मानसरोवर झील, और इसकी पांच सहायक नदियां हैं, चिनाब, झेलम, रावी, सतलज, ब्यास। भारत में सांगपो नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो भारत में सांगपो जो नदी है दोस्तों ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है, ब्रह्मपुत्र नदी। I T B P की स्थापना कब हुई थी? तो I T B P की स्थापना उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुई थी। और यहाँ पे सिंधु नदी, तो सिंधु नदी का सबसे लंबी सहायक नदी चिनाब नदी। नेक्स्ट देखिएगा, दिया है दोस्तों खोपड़ी में हड्डियों की कुल कितनी संख्या होती है? तो खोपड़ी में हड्डियों की कुल संख्या बाईस होती है। यदि पूछता चेहरे में कितनी हड्डियां होती है, चेहरे में, कान में कितनी हड्डियां होती है, नवजात शिशु में कितनी हड्डियां होती है, वयस्क में पूछा जाता वयस्क एक मनुष्य में कितनी हड्डियां होती है, वयस्क मनुष्य में, और पूछा जाता कि जांघ में कितनी हड्डियां होती है, और कपाल में कितनी हड्डियां होती है? तो चेहरा पर पूछता तो चौदह हड्डी दोस्तों। कान में आपकी हड्डी छह, नवजात शिशु में तीन सौ कुल हड्डियां, एक वयस्क मनुष्य में दो सौ छह हड्डी, जांघ में दो हड्डी, कपाल में आपकी आठ हड्डी होती है। यदि हड्डी पूछता तो आप इसका आंसर यह मारकर आएंगे पेपर में। पूछा गया है विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व विरासत दिवस आपका प्रतिवर्ष अठारह अप्रैल को मनाया जाता है। दस रुपए के नोट का क्या रंग है? तो दस रुपए का जो नया नोट बना है दोस्तों वह आपका चॉकलेटी रंग है और कोणार्क का सूर्य मंदिर इस पर स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों चॉकलेटी रंग, चॉकलेटी रंग स्थित है। और रंग जो स्याही, जो नोटों की स्याही, उसका क्या नाम है? तो वर्णिक है। और स्याही कहाँ बनती है? मैसूर में। भारत में कितने जगह पे नोट छपाई होती है? तो चार जगह पे। उसका ट्रिक हो जाएगा नासा में देव। दो हजार रुपए के नोट पर क्या अंकित है? तो दो हजार रुपए के नोट पे दोस्तों मंगलयान स्थित है, मंगलयान स्थित है। फ्लोरोसेंट ब्लू किस नोट का रंग है? फ्लोरोसेंट ब्लू जो है दोस्तों पचास रुपए के नोट का रंग है। रोम किस नदी के किनारे बसा है? तो रोम जो है इटली की राजधानी रोम और यह टाइबर नदी के किनारे बसा है। और इटली की राजधानी है, इटली की जो राजधानी है दोस्तों वो आपकी रोम है। नेक्स्ट देखिएगा, अगला प्रश्न दे रखा है, भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है? ऑप्शन ए काराकोरम दर्रा, ऑप्शन बी सिपकिला दर्रा, ऑप्शन सी जोजिला दर्रा, ऑप्शन डी बुर्जिल दर्रा। तो भारत का सबसे ऊंचा दर्रा काराकोरम दर्रा जम्मू कश्मीर में स्थित है। Option number A Jammu Kashmir में स्थित है दोस्तों। नेक्स्ट देखिएगा, भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन था? तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को गठित होने वाला भाषा के आधार पर एकमात्र राज्य आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश एकमात्र भाषा के आधार पर बनने वाला राज्य है। दुलहस्ती परियोजना किस नदी पर है? तो दुलहस्ती परियोजना आपका चिनाब नदी पे है। चिनाब नदी दोस्तों सिंधु नदी की सबसे लंबी सहायक नदी है और चिनाब नदी पे कुल चार परियोजना स्थित है। उसका ट्रिक हो जाएगा सबास दुल्हा, शाबाश दुल्हा इसका दोस्तों ट्रिक होगा। सलाल परियोजना, सलाल परियोजना, बगलिहार परियोजना, सतलज परियोजना, दुलहस्ती परियोजना, ये चारों का चारों परियोजना चिनाब नदी पर स्थित है। सलाल परियोजना, बगलिहार परियोजना, सतलज परियोजना, दुलहस्ती परियोजना। पार्थिव ग्रह कौन कौन से हैं? पार्थिव ग्रह कौन कौन से हैं? तो पार्थिव ग्रहों की संख्या दोस्तों चार है और वो आपके मंगल, पृथ्वी, बुध, शुक्र, ये चार ग्रह आपके पार्थिव ग्रह के श्रेणी में आते हैं। यहूदियों के पूजा स्थल को क्या कहा जाता है? यहूदियों के पूजा स्थल को आप सिनेगाग कहा जाता है। सिनेगाग यहूदियों के पूजा स्थल को कहा जाता है। वेग आधा करने पर संवेग कितना हो जाएगा? संवेग का एक फार्मूला होता है P बराबर m गुणे V, यानी कि P बराबर m v। इसमें दोस्तों किया किसको जा रहा है आधा? संवेग को, सॉरी वेग को। तो यहां हो जाएगा P proportional V, इसमें द्रव्यमान है ही नहीं और वेग को आधा कर रहे हैं आप तो एक बटा दो, तो संवेग भी कितना हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आधा हो जाएगा। जैतून की शाखा किसका प्रतीक है? जैतून की शाखा शांति का प्रतीक है। जैतून की शाखा शांति की प्रतीक में आता है दोस्तों। नेक्स्ट देखिएगा, एलिसा परीक्षण किस बीमारी का पता लगाने में किया जाता है? एलिसा परीक्षण एड्स की बीमारी में पता लगाने में किया जाता है और प्रतिवर्ष एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। और यह दोस्तों विषाणु जनित रोग है और प्रतिवर्ष एक दिसंबर को उड़ीसा सॉरी एलिसा परीक्षण किया जाता है। पंडित शिव कुमार शर्मा क्या बजाते हैं? पंडित शिव कुमार शर्मा जो है दोस्तों ये आपके संतूर बजाते हैं। एवोगाद्रो संख्या का मान कितना होता है? तो एवोगाद्रो संख्या का मान जो होता है दोस्तों छह पॉइंट जीरो दो तीन गुणे दस की पावर तेईस एवोगाद्रो संख्या का मान होता है, प्लस में रहेगी घात। शुष्क बर्फ क्या है? ठोस carbon dioxide C O two. रसायनों का राजा किसे कहते हैं? सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four को रसायनों का राजा के नाम से जाना जाता है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना कब शुरू हुई और किसमें राज्य में हुई? तो उत्तर प्रदेश दो हज़ार बारह में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना प्रारंभ हुई थी।
नेक्स्ट देखिएगा, अगला प्रश्न दे रखा है दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी लैगून झील कौन सी झील है? Option A Vembanad, option B Chilka, option C Pulicat, option D Kolleru. तो भारत की सबसे बड़ी तटीय झील या सबसे बड़ी लैगून झील या सर्वाधिक खारे पानी की सबसे लंबी झील आपकी चिल्का झील को कहा जाता है और यह उड़ीसा राज्य में है दोस्तों। चिल्का झील उड़ीसा राज्य में स्थित है और यह भारत की सबसे बड़ी भारत की सबसे बड़ी सबसे बड़ी तटीय झील है। और दूसरा हो जाएगा दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी लैगून झील है और हो जाएगा सर्वाधिक खारे पानी की सबसे लंबी झील चिल्का झील है। सर्वाधिक खारे पानी की सर्वाधिक खारे पानी की सबसे लंबी झील आपकी चिल्का झील है और उड़ीसा राज्य में है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों बी। एक वेम्बनाड झील आया है, एक केरल राज्य में स्थित है और यह भारत की सबसे लंबी झील है दोस्तों। नौकायान प्रतियोगिता यहीं भी कराया जाता है और जो विजेता होता है उसे जवाहर नेहरू ट्रॉफी दी जाती है। पुलिकट झील आपका आंध्र प्रदेश तमिलनाडु में है। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में आपका पुलिकट झील है। कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में है, आंध्र प्रदेश में कोलेरू झील है इसकी। नेक्स्ट देखिएगा, घरेलू विद्युत आपूर्ति में कितनी आवृत्ति होती है? तो भारतवर्ष में पचास हर्ट्ज या दो सौ बीस वोल्ट की पूरे भारत भर में एम्पियर की लाइन प्रवाहित की जाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों पचास हर्ट्ज। यदि विद्युत वोल्ट विद्युत कितनी विद्युत प्रवाहित की जाती है तो दो सौ बीस वोल्ट, इस पे आंसर हम लोग मारते हैं।
यहां पे आवृत्ति पूछा गया तो आवृत्ति का मात्रक हर्ट्ज। एक नाटिकल मील कितने मीटर के बराबर होती है? तो नाटिकल मील पूछा जा रहा है दोस्तों, अठारह सौ बावन मीटर के बराबर होती है। विद्युत वाहक बल किस यंत्र से मापा जाता है? तो विभवमापी या विद्युत वाहक बल वोल्ट मीटर से मापा जाता है। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों वोल्ट मीटर से मापा जाता है। शुष्क सेल में कौन सी ऊर्जा होती है? तो शुष्क सेल में आपकी रासायनिक ऊर्जा होती है। रासायनिक जो ऊर्जा है शुष्क सेल में होती है। उल्टा झंडा किसका प्रतीक है? उल्टा झंडा, झुका झंडा शोक का प्रतीक है। मार्को पोलो कहाँ का रहने वाला था? तो मार्को पोलो जो था इटली की रहने वाला था। नेक्स्ट देखिएगा, विख्यात सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया था? महमूद गजनवी नाम का एक व्यक्ति था जो पहली बार भारत पे आक्रमण एक हजार एक ईसा पूर्व में किया था दोस्तों, और भारत में कुल सत्रह बार आक्रमण किया और एक हजार पच्चीस ईस्वी में इन्होंने सोमनाथ मंदिर को लूट लिया था। तो महमूद गजनवी, और इसी के शासनकाल में आने वाला जो व्यक्ति था अल बरूनी। पूछा जाएगा अल बरूनी किसके शासनकाल में आया था? तो आपको याद रखना है दोस्तों महमूद गजनवी। और सोमनाथ मंदिर को कब लूटा गया था? एक हजार पच्चीस ईस्वी में। और महमूद गजनवी ने भारत पर कुल कितनी बार आक्रमण किया है? सत्रह बार किया है। ओजोन का रासायनिक सूत्र क्या है? O three. और ओजोन परत किस मंडल में स्थित है? तो ओजोन परत समताप मंडल में स्थित है, और समताप मंडल दूसरा मंडल है दोस्तों, सबसे निचली मंडल क्षोभ मंडल। न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पशु क्या है? तो न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय जो पशु है दोस्तों वो आपका कीवी है। राजकीय पक्षी पूछा जाएगा तो आपका कीवी दोस्तों। तात्या टोपे का मूल नाम क्या था? तो तात्या टोपे का मूल नाम रामचंद्र पांडुरंग था। रामचंद्र पांडुरंग। किस अनुसूची में दल बदल कानून है? तो दल बदल आपका दसवीं अनुसूची में है।
और ये बावनवां नंबर संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हुआ था और इसमें दल बदल दसवीं अनुसूची में जोड़ी गई थी। एलिफेंट दर्रा कहाँ स्थित है? एलिफेंट दर्रा श्रीलंका में आपका स्थित है। तो आज का gkgs का क्लास ये रहा दोस्तों। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें और चैनल पे नए जुड़े हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर एक नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और यूपी पुलिस और एसएससी जीडी की तैयारी आपकी अच्छी बनी रहे और अच्छे पेपर में करके आए।